ओके सो हेलो हाय नमस्ते आदाब फ्रेंड्स, मैं हूँ लुब्धक और Lubdhak Workshop में आपका स्वागत है। आज मैं एक single push button to on और single push button to off एक सर्किट बना रहा हूँ। ये जो सर्किट है ये वही सर्किट है, ठीक है। इसमें क्या होता है, ये जो push button है इससे ही आप सर्किट को ऑन कर सकते हो और इससे ही ऑफ कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे एक रिले मैं यूज़ किया हूँ, इसके कारण से यहाँ पे आप एसी बल्ब वगैरह लगा सकते हो, ठीक है। ये ये है इसका प्लग, ठीक है। और यहाँ पे आप मोबाइल जो चार्जर होता है वो डाल के यहाँ पे ये सर्किट को डीसी सप्लाई दे सकते हो, ठीक है, फाइव वोल्ट में। अभी ये जो सर्किट है यहाँ पे मैं कोई भी आईसी यूज़ नहीं किया, तो ये सिर्फ transistor सर्किट है। मैं यहाँ पे कहाँ से किस प्रकार से काम करता है, कहाँ से कौन सा करंट फ्लो होगा, वो पूरा डायग्राम करके मैं बना दूँगा, समझा दूंगा, ठीक है। तो पूरा वीडियो देखिए। ये जो सर्किट है ये कहाँ पर यूज़ होता है, देखिए आप इसको जो टेबल लैंप होता है, अगर आप पढ़ाई वगैरह करते हो तो फिर टेबल लैंप में इस सर्किट को आप यूज़ कर सकते हो। और भी एक यूज़ है, वो मैं वीडियो चलते हुए बता दूंगा। यहाँ पे ये छोटा सा ये जो जगह है यहाँ पे मैं खाली छोड़ा हूँ, इसका भी एक कारण है, वो भी वीडियो चलते हुए मैं बता दूंगा, ठीक है। तो चलिए इसको समझ लेते हैं, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले BC557 PNP transistor चाहिए एक, दो NPN transistor चाहिए BC547 का, ठीक है। एक push button चाहिए, वन mu fifty volt का एक कैपेसिटर चाहिए, फाइव वोल्ट का रिले यूज़ कर रहा हूँ मैं एक, डेढ़ सौ डेढ़ सौ ओम्स का रेजिस्टेंस चाहिए एक, ये एलईडी के लिए है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे बारह ओम्स, बारह के का तीन रेजिस्टेंस चाहिए, एक अपना हंड्रेड के का एक रेजिस्टेंस चाहिए, ठीक है। वन के का एक रेजिस्टेंस चाहिए, 470 के का दो रेजिस्टेंस चाहिए। और ये है अपना charging socket, मोबाइल चार्जिंग। और डायोड चाहिए 4007 का, ये यूज़ होगा अपना रिले में, ठीक है। और Dot Veroboard. ओके, तो फिर फ्रेंड्स यहाँ पे ये है सर्किट इसका, ठीक है। मैं यहाँ पे समझा देता हूँ ये किस प्रकार से काम करता है। यहाँ पे देखिए जो जो कंपोनेंट यहाँ पे मैं यूज़ किया हूँ, जैसे कि तीन, यहाँ पे तीन transistor मैं यूज़ किया हूँ। एक है BC547, एक है BC557 और एक है BC547। ये मतलब तीन transistor है। यहाँ पे ए और ए वाला है एन पी एन और ए है पी एन पी, ठीक है। अच्छा, अभी देखिए यहाँ से फाइव वोल्ट का सप्लाई देना है और ये है ग्राउंड, ठीक है। तो ये देना है यहाँ पे से, यहाँ पे से सप्लाई होगा फाइव वोल्ट का, ठीक है, जो मोबाइल चार्जर से हम देने वाले हैं, ठीक है। इतना हो गया। अभी देखिए यहाँ से मानिए फाइव वोल्ट सप्लाई आ गया, ठीक है, यहाँ से। अभी यहाँ से ये जो डेढ़ सौ डेढ़ सौ ओम्स का एक रेजिस्टेंट है यहाँ पे, ये मैं दिया हूँ ये वाला, ठीक है। और इसके नीचे यहाँ पे एक एलईडी यूज़ किया हूँ मैं, ठीक है, ये वाला एक एलईडी। अभी ये एलईडी नॉर्मल नहीं जलेगा क्योंकि यहाँ से अगर आपका सप्लाई यहाँ से आता है करंट तो यहाँ पे ग्राउंड होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे ग्राउंड नहीं मिल रहा है क्योंकि ये ऑन करने के लिए, मतलब ये एन पी एन का ऑन करने के लिए यहाँ पे हमें बेस में, इसका जो बेस है, ये बेस है इसका, ठीक है, यहाँ पे ए बेस, ए कलेक्टर और ए एमीटर, ठीक है। देखिए तो इसका बेस में हमें पॉजिटिव सप्लाई देना होगा, लेकिन यहाँ पे नॉर्मली पॉजिटिव सप्लाई नहीं जा पाएगा क्योंकि देखिए यहाँ से ये भी ऑफ है इस टाइम, ये है आपका N P P N P transistor. यहाँ से अगर सप्लाई आपका फाइव वोल्ट सप्लाई यहाँ से आता है तभी जाके ये ऑन हो पाएगा। और एक चीज़ है, ये पी एन पी जो transistor है इसको ऑन करने के लिए इसका बेस में हमें नेगेटिव देना होगा, मतलब ग्राउंड देना होगा, लेकिन यहाँ पे ये भी ऑन नहीं होगा क्योंकि ये अपना ये जो transistor है एन पी एन ये ऑफ है। अभी इन दोनों को ऑन करने के लिए क्या करना होगा, देखिए सबसे पहले ये जो फाइव वोल्ट सप्लाई आ रहा है ये यहाँ से आएगा, ठीक है, ये चार सौ सत्तर के जो है यहाँ से होके ये चार सौ सत्तर के होके यहाँ तक आएगा इस पॉइंट में।
और ये है अपना ग्राउंड। तो अब यहाँ तक आके ये जो वन म्यू एफ का जो कैपेसिटर है इसको चार्ज करेगा। ये है वन म्यू एफ का कैपेसिटर यहाँ पे, ठीक है। तो इसको चार्ज करेगा। इसको चार्ज करने के बाद अभी ये चार्ज है और सप्लाई इस यहाँ तक आ गया है, ठीक है। ये पॉजिटिव सप्लाई यहाँ तक आ गया है, लेकिन ये है push button, ठीक है, ये वाला, ये pushbutton. तो pushbutton को हम ऑन करेंगे तभी जाके यहाँ पे फाइव वोल्ट मिलेगा, उससे पहले तो नहीं मिलेगा। तो इसको हम पहले पुश करते हैं तो यहाँ पे फाइव वोल्ट मिल जाएगा, ठीक है। और ये भी डिस्चार्ज हो जाएगा, ये कैपेसिटर भी डिस्चार्ज हो जाएगा, तो इसमें चार्ज नहीं होगा। तो यहाँ तक ये फाइव वोल्ट मिल गया, ठीक है। अभी यहाँ तक जब फाइव वोल्ट मिल गया तो और यहाँ से ये डिस्चार्ज हो जाएगा, ये अपना जो कैपेसिटर है यहाँ से डिस्चार्ज हो जाएगा, कनेक्टेड है, ये जो ट्वेल्व के का रेजिस्टेंट है। अभी देखिए यहाँ तक जो वोल्टेज आ गया वो यहाँ पे आपका एक ट्वेल्व के है, यहाँ पे ट्वेल्व के है, यहाँ पे वन के, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसका जो रेजिस्टेंट है वो कम है, तो कम जहाँ पर है यहाँ से ज़्यादा सप्लाई यहाँ से जाएगा, ज़्यादा सप्लाई जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अपना जो करंट है वो फ्लो हुआ इस डायरेक्शन में, ठीक है। अभी देखिए करंट यहाँ से यहाँ पे फ्लो हो गया। अभी ये जो बेस में पॉजिटिव मिल गया, यहाँ से यहाँ से पॉजिटिव मिल गया, तो पॉजिटिव यहाँ पे बेस में मिल जाएगा, तो ये जो एन पी एन का जो transistor है ये ऑन हो जाएगा, ठीक है। ये ऑन हो जाएगा तो ये जो अपना ग्राउंड है, तो ग्राउंड यहाँ पे हो या यहाँ पे सेम है, मतलब ये तो ऑन हो चुका है, शॉर्ट हो चुका है, तो यहाँ पे ग्राउंड आ जाएगा, यहाँ पे ग्राउंड आ गया, ठीक है। अभी यहाँ पे ग्राउंड मिल गया तो ये देखिए ये फाइव वोल्ट, ये फाइव वोल्ट यहाँ तक आ गया है, ये फाइव वोल्ट डेढ़ सौ ओम्स, ये है एलईडी और यहाँ पे ग्राउंड, मतलब यहाँ पे ग्राउंड, तो ये एलईडी उस टाइम जलना स्टार्ट करेगा। अभी देखिए ये अगर हम इसको छोड़ देते हैं तब भी ये जला रहता है, क्यों? क्योंकि यहाँ तक जब ग्राउंड आ गया उस टाइम इसको ग्राउंड मिल जाएगा, ये एन पी एन जो है, सॉरी पी एन पी जो है यहाँ पे ग्राउंड मिल गया उस टाइम। अभी यहाँ पे जो ग्राउंड मिल जाता है जब भी, तो ये ऑन हो जाता है, तो ये फाइव वोल्ट यहाँ से फ्लो होना स्टार्ट करेगा, अभी यहाँ से फ्लो होना स्टार्ट करेगा। अभी देखिए यहाँ पे कितना है, 470 के इतना रेजिस्टेंट है। यहाँ पे कोई रेजिस्टेंट नहीं है, डायरेक्टली फ्लो होगा, यहाँ तक आ जाएगा 5 वोल्ट, यहाँ तक 5 वोल्ट आ गया। अभी यहाँ पे 12 के, यहाँ पे 12 के, तो 12 के यहाँ से कुछ करंट यहाँ तक फ्लो होगा, कुछ करंट यहाँ तक फ्लो होगा, ठीक है। अभी यहाँ से जो करंट फ्लो हुआ तो यहाँ से यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे है 12 के, यहाँ पे है 1 के, तो 1 के से फ्लो होना स्टार्ट करेगा और इसको ऑन करके ही रखेगा। ये जो एन पी एन है मतलब BC547 है, इसको ऑन करके ही रखेगा, ठीक है। और यहाँ पे आप देखिए ये जो ये अगर ऑन रहेगा तो ग्राउंड यहाँ तक मिल मिलता रहेगा, ठीक है। तो ये ऑन ये भी ऑन रहेगा उस टाइम, ये भी जलता रहेगा। और एक चीज़ होगा यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तो ये 5 वोल्ट यहाँ पे आ गया यहाँ तक, तो 5 वोल्ट ये वाला जो 12 के है यहाँ से इस वाले transistor को भी ये ऑन कर देगा। अभी ये वाला transistor है, इसको क्यों हम यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे, देखिए ये है BC547, यहाँ पे भी मैं यूज़ किया हूँ। इसको ऑन कर दे, देगा तो ये देखिए 5 वोल्ट यहाँ से आके इस पॉइंट पे आके यहाँ से ग्राउंड हो जाएगा। ये ऑन हो चुका है तो यहाँ से ग्राउंड हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो 470 के है, तो इस तरफ जाने से पहले ये ग्राउंड होगा, ठीक है। तो ग्राउंड यहाँ पे ये इस तरफ नहीं जाएगा, तो ये जो अपना कैपेसिटर है ये डिस्चार्ज ही रहेगा, चार्ज नहीं होगा। तो ये यहाँ पे खाली है, मतलब स्पेस बन चुका है। तो इस टाइम अगर फिर से हम कभी इस pushbutton को दबा देते हैं तब क्या होगा, यहाँ पे स्पेस बना है तो अभी एक करंट ये खींचेगा, एक कैपेसिटर करंट खींचेगा। तो तब क्या होगा, यहाँ से जो करंट आ रहा था ये 5 वोल्ट यहाँ से यहाँ तक आ रहा था, वो इस डायरेक्शन में खींचेगा, इस डायरेक्शन में खींचेगा, मतलब ये pushbutton जब भी ऑन होगा इस डायरेक्शन में करंट खींचेगा। तो करंट खींच के ये अपना जो कैपेसिटर है ये चार्ज होगा। और ये जब करंट यहाँ से खींचेगा, यहाँ से आप देख सकते हो यहाँ पे कोई रेजिस्टेंट नहीं है और यहाँ पे 1 के का रेजिस्टेंट है। तो करंट ये इसको अगर हम पुश करते हैं तो करंट यहाँ से इस तरफ आ जाएगा, इस तरफ नहीं जाएगा, ठीक है। यहाँ पे जब वोल्टेज अपना सही से ना जाए तो ये एन पी एन जो transistor है BC547 ये तो ऑफ हो जाएगा उस टाइम। ये ऑफ हो जाएगा तो यहाँ पे ग्राउंड नहीं मिलेगा, यहाँ पे ग्राउंड नहीं मिलेगा तो ये एलईडी ऑफ हो जाएगा, ये पी एन पी जो 557 है ये भी ऑफ हो जाएगा, ये भी ऑफ हो जाएगा। तो 5 वोल्ट यहाँ से फिर से स्टार्ट हो जाएगा फ्लो होना, इस लाइन से यहाँ से फ्लो होना स्टार्ट कर देगा। तो ये कैपेसिटर उस टाइम फिर से चार्ज होगा।
और उसके बाद फिर अगर आप इसको पुश करते हो तो पहले वाला जो मैंने बताया उस तरह से फिर से ये ऑन होगा, पहले ये ऑन करेगा, इसको जला देगा, ठीक है, इसको ऑन कर देगा, तो इस तरह से चलता रहता है। तो ये जो सर्किट है इसका काम यही है, ठीक है। एक बार पुश करो तो एलईडी जलता है, फिर से पुश करो तो एलईडी ऑफ होता है। अभी यहाँ पे मैं जो रिले यूज़ किया हूँ, रिले आप कैसे यूज़ करोगे देखिए मैं समझा देता हूँ। रिले को यूज़ करना है इस वाले पॉइंट में और इस वाले पॉइंट जो है, मतलब जहाँ से हम डेढ़ सौ ओम्स लगाया था और यहाँ पे एलईडी है, तो यहाँ से ही एक वायर ऐसे ले जाइए, यहाँ से एक वायर ले जाइए, रिले का जो कॉयल है उसमें लगाया है, ठीक है। ये देखिए रिले का कॉयल, मतलब रिले का रिले का जो कॉयल होता है ये दो पॉइंट में होता है। मैं थोड़ा पास से दिखाता हूँ। ये देखिए रिले का जो कॉयल है यहाँ पे रिले का कॉयल होता है, ठीक है, ये दो पॉइंट में। तो यहाँ से पैरेलल कनेक्टेड है यहाँ से, ठीक है। तो अभी आ, इसका ये वाला होता है कॉमन, ठीक है, रिले का जो कॉमन होता है ये वाला है कॉमन, ये है नॉर्मली क्लोज, ये है नॉर्मली ओपन, ये वाला, ठीक है। तो कॉमन और नॉर्मली जो ओपन रहता है इन दोनों पिन में हम ए वायर लगाएंगे, एक में कहीं पर अब लगा सकते हो, ये वाला यहाँ पे, ये वाला यहाँ पे भी लगा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। यहाँ पे देखिए अपना सर्किट, ये देखिए ये है प्लग, यहाँ से हमको एसी सप्लाई देना है। इससे जो दो वायर आया है इसमें से एक को हम प्लग में देंगे, ऐसे होल्डर में देंगे, और दूसरा जो आया है वो रिले में चला गया, ये रिले में गया है, ठीक है। ये दूसरा जो है रिले में गया है और एक गया है होल्डर में और एक गया है, एक जो दूसरा वायर है यहाँ से ये होल्डर में आया है, ठीक है। तो इस तरह से एसी सप्लाई, इस तरह से एसी सप्लाई आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये जो सर्किट है इसको आप बना सकते हो, इसको आप टेबल लैंप पे यूज़ कर सकते हो। और मैं एक चीज़ बताऊंगा, कहा था कि यहाँ पे मैं खुला क्यों छोड़ा हूँ ये इतना सा, और इसका क्या यूज़ है। देखिए इसमें मैं एक छोटा सा सर्किट नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ। उस सर्किट से आप Remote Control से इसको कंट्रोल कर सकते हो, रिमोट से, ठीक है। मतलब तब push button को आपको पुश करके ऑन करना नहीं पड़ेगा, आप रिमोट से इसको ON OFF कर सकते हो। लेकिन उसमें भी उसमें भी मैं कोई आईसी यूज़ नहीं करूँगा, ठीक है।
नॉर्मली आईसी यूज़ होता है अपना कोई भी Remote Control में, तो इसमें transistor से ही होगा, ठीक है। सर्किट थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है आ, समझने में, तो अगर आपको पता आ, मतलब पूरा डिटेल्स में आ, समझ में नहीं आया है तो आगे पीछे करके वीडियो को देख सकते हो, और एक साथ में पूरा वीडियो देखा करें, स्किप करके देखोगे तो समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो इसमें मैं आ, इसमें भी सप्लाई दे के मैं दिखाता हूँ। यहाँ पे अपना जो चार्जर का जो मोबाइल चार्जर का जो कनेक्शन है इसको यहाँ पे देना होता है, और इसमें इसको एसी सप्लाई देना है, ठीक है। तो फिर यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो सर्किट का। तो यहाँ पे कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है। अभी मैं सप्लाई दूंगा। अभी यहाँ से मैं इसको ऑन करता हूँ, देखिए, ठीक है। सिंपल एक बटन से ही है ऑन होगा, यहाँ से ऑफ हो जाएगा। तो फिर फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। अगर आज के इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला, वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर करें। कोई सवाल ना सुझाव हो तो फिर कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि नया वीडियो नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। मैं मिलूंगा नेक्स्ट कोई ऐसे टॉपिक लेकर नया वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, thanks for watching, stay tune, stay creative, thank you.